हलो दोस्तों तो इस वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे एंडोक्राइन ग्लैंड के बारे में कि एंडोक्राइन ग्लैंड होता क्या है इंडोक्राइन ग्लैंड इंडोक्राइन ग्लैंड इंडोक्राइन ग्लैंड इंडोक्राइन ग्लैंड से उल्टा है कैसे उल्टा है पहली बात तो यह डॉक्राइन ग्लैंड इसके बाद डॉक्राइन ग्लैंड इसके बाद डॉक्राइन ग्लैंड इसके बाद डॉक्राइन ग करता है, chemicals produce करता है, but वो directly blood में उसको release करता है, कहां release करता है, directly blood stream में, blood में release करता है, ठीक है, it is a ductless gland, इसके कुछ examples है, hypothalamus gland, pituitary, pineal, thyroid, parathyroid, thymus, adrenal gland, pancreas, testis और ovaries, testis हमारे male में पाय जाता है, ovaries हमारे female में पाय जाता है, इन सा भी के रोल है, जिसे मैं thyroid gland का एक example दे दूँ, thyroid gland में कहा है, दो hormone produced होते हैं, T3 और T4, ठीक है, तो ये सब क्या है, endocrine gland है, endocrine gland मतलब जो directly, जो hormones और chemicals को directly blood stream में release करा जाता है, और एक और example में आपको देता हूँ, pineal gland का, pineal gland में हमारा एक hormone produce होता है, melatonin, ठीक है, melatonin क्या होता है, आपने साइद सूना होगा, melatonin क्या होत जिसे कुछ लोग होते हैं, उनको रात को नीन नहीं आती, ज़्यादा फोन चलाते हैं, तो उनको नीन नहीं आती, तो ये melatonin क्या major role play करता है हमारी sleep cycle में, जो हमारी 24 hours की एक sleep cycle है, उसको पुरा regulate करता है, कि हमें इतने बज़े नीन आ जाहिए, क्यों आ जाती है, melatonin के जो फोन की light होती है, उस फोन की light के वज़े से वो जो फोन की light है, वो melatonin release होने से prevent करता है, मतब रोकता है melatonin को release होने से, वो फोन की light, जिसके वज़े से उन बंदों को रात को नीन नहीं आती, करता है, मतब अढ़ंस, क्यों दि отдел होती है, वो परbu稳़े से एहीं दोखे है, यह सारी से ऊतने में होती है, वो भाने से टूबे के म吗